देश की राजधानी दिल्ली जहां तमाम सुच सुवधाओं की अगर हम बात करें तो उच इस तरकी सुवधाओं होने चाहिए लेकिन राजधानी दिल्ली के कई इलाके आज भी ऐसे हैं जो ना केवल सुवधाओं से वन्चित हैं बलकि लोग नार के जीवन जीने को मजबूर है जी हां आज हम आपको एक ऐसी ही खबर दिखाने जा रहे हैं जो मंगूल प्रिविधान सवा के अंतरगत आता है जिसे पंजावी कालोनी के नाम से जाना जाता है यहां के लोग इस देनी स्थीती में रह रहे हैं कि लोग यहां पर हर पल डर के साए में रहने को मजबूर हैं वज़े यह है कि यहां की जो दिवारे हैं वो खंड हर होती जा रहे हैं और अक्सर हादसे का कारण भी बनती है आपने दिली की हाइटेक कालोनी और सोसाइटी तो जरूर देखी होगी लेकिन आज हम आपको राजधानी के ऐसी तस्वीर दिखाने चा रहे हैं जहां लोग ना केवल सुख सुविधाओं के अभाव में जी रहे हैं बलकि लोग अपनी जान को दाव पर लगा कर रहने को म मजबूर हैं दरसल दिली के मंगोलपुरी इलाके में इस्थित पंजाबी कैंप के लोग नार के जीवन जीने को मजबूर हैं तर यहां 46 से यहां पर लोग आये हूए हैं और पंजाब के दंगों में मतलब कि सरकार ने जगे हम लगों को रहने के लिए दी ती उसके बाद कोई भी आज तक यहां की कोई भी हमारी परमता किसी भी पर सित्यों कोई वह परिशानी रही है हमें यहां आते तो बहुत लोग है लेकिन हमारी भी कभी समस्याओं का किसी ने भी निरक्ष्ण में किया है वह सीम से भी मिली हूं यहां डीशूप पर गई हूं यहां जित्रे भी मतलब बड़े बड़े ऑफिसर्स हैं और उस्ताइब जो आकर कि जहां यहां के दिवार यह साफ बया कर रही है कि यहां कभी भी कोई बड़ा हादसा हो सकता है घर की छट का हिस्सा कभी भी नीचे गिर सकता है यहां रहने वाले लोग अक्सर इस खौफ में रहते हैं कि वह किसी हादसे का शिकार ना हो जाए इस कैम्प में रहने वाले लोग आज के आदुनी की युग में दिल्ली जैसे शेहर में भी मूलबू सुर्धाओं से बन चित है। यह बधाली का आलम है कि अक्सर जरजर इमारत की छट किसी पर गिर जाती है तो कभी दीवारे। लेंटर में निकल रहे हैं लोहे के सरीये कैम्प की जरजर हालत को साथ तोर पर दर्शा रहे हैं। नौबत यहां तक आ गई है कि रात को सोते समय लोगों को यही डर सताता है कि कहीं च्छत या इमारत ना गिर जाए। और वो सोते के सोते ना ले जाए। यह जाएंगे हम यह बच्चे हमारे निके निके बच्चे घंद पड़ा हुए साहां। कहुंचे हम वोह तो एदर जाएंगे हमें। कहने के बच्चों को जाएं यह सहारा कमपर। इधर चारा टूटा का ने यह 40 साल होगे हमें जा रह रहते। बिल्कुल गंदकी में हम रहे हैं, चलीस साल होगे हमें जहा रहते हैं, बच्चे भी यहां कोई नहीं हमारा, रिष्तेदार कोई रिष्तेदार नहीं यहां था, बहुत ही जदा है, यह तो ख़श्ता आलत में हैं, फदा नहीं कहां से भी गर जाए, मैं तब उधर जा गया, बैठा ही अभी, उपर से काफी मलबा मेरे सिर में गिर गया, तो फेर मेरे को हॉस्पिटल आगे गया है, डाक्टरों ने क्या आप यह सिटी स्कैन करोना पए गया जल्दी, प्राइवेट कराओ, नहीं तो सरकारी लेट हो जएगा, अभी चाहिए, इसकी आलत तो काफी टा हर साल हर कोई आ जाता है, वादा कर जाता है, वाफित चला जाता है, कोई कुछ बोजता नहीं है, पागल समझाबा है हमारे को, क्या कर सकते हैं, कुछ भी मजबूर है, नहीं है, कुछ है ही नहीं सादन रहने के लिए, इसके lekker मेरे, जिज़ेख रिगा थो तो सारी सरकार ब गोरतलवेक इस बस्ती में दोसों से ज़्यादा परिवार रहता है और ये परिवार हर पल खौफ में जी रहें। यहां रहने वाले खुद नहीं जानते कि कब उनके साथ कोई बड़ा हाथ सा हो जाए। मिली जानकारी के अनुसार ये कालोनी 1984 के बाद बसाए गई थी। उसके बाद से ही इस कालोनी की ओर कोई झाकने तक नहीं आया। जैसे जैसे कैलेंडर की तारिक बडली, सरकार बडली ठीक उसी तरह यहां के दिवारों की दुर्दशा भी बदलती गई। लहाजा देखना लाजमी होगा कि शासन और प्रशासन इस ओर कब तक अपना ध्यान आकर शिट करता है। मैं सब मौजूद हूँ मंगूलपुरी के उसी जगे पर जहां की जो मैं बात कर रहा हूँ ये पंजाबी कलोनी के नाम से ये जो कलोनी है जान जाती है। और तस्वीरे साथ तोर पर इस बात को बया करने में आमादा है कि किस तरीके से यहां की दिवारे खंड हर में बदल चुकी है और लोग यहां पर डर के साए पर रहने को मजबूर है। को बता दे कि ना केवल दिवार बलकि कई घरों की जो छठे तक जो है वहां में लेंटर है वह टूटता यहे पक्सष चते है। इस डर के साय में यहां पर रहने को मजबूर है कि कभी भी कोई भी परिवार का सदस्या दुरघटना का शिकार हो सकता है और अक्सर कई बार लोग दरुघटना का शिकार हो जाते हैं वह अगर हम बात करें तो अगर साफ सफाई की विवस्ता की बात करें तो तस्वीरे साफ तोर पर इस बात को बया करने में काफी है कि किस तरीके से लोग यहां पर रहने को मजबूर होंगे नाकेबल साफ सफाई की विवस्ता की हालत चरमराईय बलगी यही जो विवस्ता है यह تمام जो महामारी को भी डावत देने का काम कर रहा है ऐसे में यहां के लोग किस हालत में रह रहे होंगे इसका अंदाजा साफ़तोर पर लगाया जा सकता है कि लोग नार के जीवन जीने को मजबूर हैं जब यहां के लोगों से हमने बात की तो उन्होंने साफ़तोर पर बताया कि यह जो कालोनी है ये 1984 के बाद बसाई गई थी लेकिन उसके बाद कभी भी इस कालोनी के और कोई झाकने नहीं आया हाँ ये जरूर है कि लोग आए राजनेती हुई और कमाम आशवासन दिये गए लेकिन वो आशवासन महज आशवासन ही बनकर रह गए और जो दिवारे खंड़हर हो रहे हैं उनको उसी जरजर हालत में छोड़ दिया गया है यहां के लोग अब इस दुर्दशा में रहने को मजबूर हैं और अक्सर लोगों को दुर्घटना कड़ सताता है ऐसे में लोगों का कहना है कि इस ओर ध्यान दिया जाए ताकि यह जो देनी हालत है इसमें सुधार क्या जा सके लिहाज़ा जरूरी है कि शासन और प्रशासन इसका लोनी की ओर एक बार चाके और अपना ध्यान आकरशित करें और कुम्पकर्णी नीन से जाकर इसका कोई सम आधान निकाला जा सके देखना लाज़मी होगा कि कब तक शासन और प्रशासन इस ओर अपना ध्यान आकरशित करता है और यहां के लोगों को एक राहत भरी खबर देता है दिली से अपने सयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार के रिपोर्ट हम वतर दीवी